नमस्कार और आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Computer G। और अभी हम देख रहे हैं अपने m1r5 के Importent question जो हमारे Practical Exam में आ सकते हैं। और आज का सवाल आपके सामने दिख ही रहा होगा। कही गई है कि सबसे पहले आप इस टेबल को बना लीजिए और इसमें क्या करिए, टोटल मार्क आपको कैलकुलेट कर लेना है और फिर परसेंटेज निकाल लेना है। उसके बाद कुछ और चीज़ें हैं जो हमें करनी है। चलिए इसको स्टेप वाइज स्टेप शुरू करते हैं और बिना आपका समय बर्बाद करते हुए शुरुआत करते हैं आज के अपने इस सवाल का। तो सबसे पहले इस सीरीज़ को बनाने के लिए हमको खोलना पड़ेगा लिब्रे ऑफिस और इस पर हमको जस्ट जैसे हमको ये चीज़ कही गई है वैसे ही बना लेनी है। इस चीज़ को हम थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके बना रहे हैं क्योंकि ये तो सिर्फ टाइप करना है, आप खुद से कर लेंगे। काम की चीज़ में मैं आपको दिखाता हूँ सीधे। चलिए ये टेबल आपके सामने बनकर तैयार हो गई है। अब बात करते हैं यहाँ पर पहले पॉइंट की कि compute the total mark. Total mark निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पर समझिए बहुत आसान तरीका है। इज इक्वल टू करना है यहाँ पर, जैसे ही इज इक्वल टू लगाएंगे आपके कैल्क वाली चीज़ें समझ जाएंगी कि आप फॉर्मूला लगाने वाले हैं। इसमें सम लिखेंगे और बार बार बच्चे कह रहे हैं कि सर इस तरीके से भी तो जोड़ सकते हैं, उस तरीके से भी जोड़ सकते हैं। हाँ भाई, बहुत सारे तरीकों से जोड़ सकते हैं, उनमें से एक तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। ब्रैकेट लगाना है और इस पूरी चीज़ को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इस पूरी चीज़ को आपको सेलेक्ट कर लेना है, चाहे तो इसे आप सेल के नाम को टाइप भी कर सकते हैं। ब्रैकेट बंद करना है, फॉर्मूला चाहे तो ध्यान से देख लीजिए और उसके बाद इंटर दबा देना है। समझ में आया? आसान सा तरीका है। क्या चीज़, इज इक्वल टू सम, उसके बाद ब्रैकेट लगाना है, चीज़ों को सेलेक्ट करना है जो जोड़ना चाहते हैं, ब्रैकेट को बंद करना है, एंटर दबा देना है। और अगर आप चाह रहे हैं सारे को एक साथ करना तो यहाँ पर जाइए, किनारे की तरफ जब जाएंगे तो ये प्लस की साइन बनाएगा माउस, उस समय माउस की बटन दबा के, मतलब लेफ्ट साइड की बटन दबा कर खींचेंगे तो सारी चीज़ें जुड़ जाएंगी। अब परसेंट निकालना है तो परसेंट का फॉर्मूला हमने बचपन में पढ़ा था कि कितना नंबर पाया है, भाग कर देते थे टोटल नंबर में से और गुणा कर देते थे 100 से। तो यहाँ पर ये 300 नंबर का है, देखिए 100 नंबर एक सब्जेक्ट, फिर 100, फिर 100, तो 300 नंबर का टोटल है। तो इज इक्वल टू लगाया, जितना मिला था उसे सिलेक्ट किया, इसके बाद आपका गुणा कर दिया हमने 100 से इस चीज़ को, ठीक है, और उसके बाद भाग दे दिया, सॉरी यहाँ पर सही नहीं टाइप हुआ है, सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद इस चीज़ को गुणा कर लिया है हमने 100 से, इस चीज़ को ब्रैकेट में कर दीजिए, सॉरी यहाँ पर कुछ दिक्कत आ रही है, चलिए इस तरीके से हम इसको ब्रैकेट में कर देते हैं और उसके बाद इसको भाग दे देते हैं हम कितने से, इसको 500 से, सॉरी 300 से हम भाग दे देते हैं। और जैसे इंटर दबाएंगे 76 पॉइंट ये आपका परसेंट आ गया। किस तरीके से, इज इक्वल टू ब्रैकेट लगाइए, टोटल मार्क्स सिलेक्ट करिए, उसके बाद आपको गुणा कर देना है 100 से, उसके बाद आपको भाग दे देना है 300 से। अब एक चीज़ समझिए, देखिए भाग दे दिया हमने 300 से। अब एक चीज़ समझिए, ऊपर 100 है नीचे 300, इसको डिवाइड कर देंगे। टोटल मार्क को अगर 3 से भी आप डिवाइड देंगे तो सेम परसेंटेज आपका आ जाएगा। इस तरीके से आप परसेंट भी अपना निकाल सकते हैं, ठीक जैसे आप बचपन में निकालते आए होंगे। इसके बाद बढ़ते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ कि अब भैया ग्रेड निकाल कर दिखाओ, और ग्रेड का क्राइटेरिया ये दिया है कि परसेंट 90 से ज़्यादा है तो ए ग्रेड कहलाएगा, परसेंट 80 से ज़्यादा है तो आपका बी ग्रेड, 70 से ज़्यादा है तो सी, 60 से ज़्यादा है तो डी, 60 से कम है तो ई ग्रेड आपका कहलाएगा। ये आपके परसेंटेज का तरीका है यहाँ पर। तो इसको चलिए निकालते हैं। अब इसके लिए आपको इफ़ यूज़ करना होगा। यहाँ पर हेडिंग डाल देते हैं ग्रेड, ठीक है। अब यहाँ पर लगाएंगे is equal to if, percent वाला कॉलम सिलेक्ट करना है, उसके बाद लिखना है अगर ये ज़्यादा है, कितने से, क्या चीज़ कही गई है, अगर ज़्यादा है या बराबर है 90 के, ज़्यादा है या बराबर है 90 के, तो आपका क्या ये कहलाएगा, कौन सा ग्रेड, ये कहलाएगा आपका ए ग्रेड। देख रहे हैं, ये कहलाएगा आपका ए ग्रेड, ठीक है। ए हमने लिख दिया, डबल इन्वर्टेड कॉमा बंद किया, कॉमा लगा दिया। अब आगे की बात, आगे की बात के लिए इफ, फिर से ब्रैकेट लगाया, टोटल आपका परसेंटेज सिलेक्ट किया, फिर लगाया कि अगर परसेंटेज ज़्यादा है 80 से, ज़्यादा है या बराबर है, ज़्यादा है या बराबर है 80 के, तो ये क्या कहलाएगा, कौन सा ग्रेड हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका फिर बी ग्रेड हो जाएगा, ठीक, बी ग्रेड हो गया। इसी तरीके से आगे भी कंटिन्यू करना है। देखिए तीसरा भी मैं लिख दे रहा हूँ, इफ, फिर ब्रैकेट लगाया और उसके बाद कंडीशन आपको लगा देनी है कि अगर आपका परसेंटेज सिलेक्ट किया, परसेंटेज ज़्यादा है या बराबर है 70 के, तो आपका ये क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा सी ग्रेड। इसी तरीके से आपको सारी चीज़ें लिख लेनी है और जितना ब्रैकेट ओपन किया है, मतलब 1 2 3, ऐसे ही डी ई जितना भी चाहें ओपन कर लेंगे आगे। अब मैं सारा नहीं लिख रहा हूँ, समझ ले रहा हूँ कि आप समझे होंगे। एक ब्रैकेट, दो ब्रैकेट और तीन ब्रैकेट। तीन ब्रैकेट ओपन किया था तो तीन ब्रैकेट क्लोज कर दिया, इंटर दबाया तो ये फाइंड कर लिया। देखो 70 से ज़्यादा है तो सी ग्रेड, फिर नीचे देखो 70 से ज़्यादा है तो ये भी सी आना चाहिए, 80 से ज़्यादा है तो आपका आना चाहिए बी। उसके बाद इसी तरीके से ये सारी चीज़ें आएंगी। यहाँ पर ज़ीरो क्यों आ गया, क्योंकि हमने आपकी सी तक की ही कंडीशन लिखी थी। इसके आगे भी अगर आप बढ़ाएंगे कंडीशन, जैसे कि यहाँ पर मेंशन है, चलिए हम बढ़ा भी देते हैं। यहाँ पर हमने लगाया, चलिए यहाँ पर हम कंडीशन को बढ़ाते हैं। देखिए कैसे करना है, कॉमा लगाया, उसके बाद फिर लिखा इफ, चलिए थोड़ा सा इधर आ जाते हैं, थोड़ा सा जूम कर देते हैं, आपको अच्छे से ये चीज़ें दिखे। इफ, फिर कंडीशन लगाई आपके लिए हमने, इफ परसेंटेज सेलेक्ट किया, Is greater than और इज इक्वल टू सिक्सटी, ठीक है, ग्रेटर देन और इज इक्वल टू सिक्सटी, तो ए बी सी हो चुका है, तो ये आपका क्या कहलाएगा, डी कहलाएगा, ठीक। उसके बाद इंटर दबाया और ये देखिए डी ग्रेड यहाँ पर ये बन गया। समझ में आया कि नहीं? इसी तरीके से जैसे कि यहाँ पर डी ग्रेड हमने जोड़ा है, ऐसे ही आप ई ग्रेड के लिए भी जोड़ सकते हैं, कोई आपको दिक्कत वाली तरीका नहीं मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर बॉर्डर आपको बनाना है। बॉर्डर बनाने के लिए कई तरीके हैं, इसको सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर देखिए ये बॉर्डर का ऑप्शन है, इस पे जाएंगे और आप जिस तरफ बॉर्डर बनाना चाहते हैं, यहाँ आउटर बॉर्डर का ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक कर देंगे तो देखिए चारों तरफ आपके बॉर्डर बनके तैयार हो गए। ये आपका बॉर्डर ऑप्शन है यहाँ पर। इसके बाद अगले सवाल पे जाते हैं। यहाँ पर कह रहा है change the font size of heading to 14 point and underline it and hide column C. तो एक एक चीज़ करते हैं। पहले हेडिंग जो आपकी है ये सारी हेडिंग आपकी 14 के साइज में कर देते हैं। चलिए हेडिंग को पहले सेलेक्ट करते हैं, ये हेडिंग सेलेक्ट हो गई, इसकी फॉन्ट साइज में जाते हैं और इसको कितने पे कर देना है, 14 पे। चलो ये तो काम हमारा हो गया, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि ये दिखता रहे। ये हो गया, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि अंडरलाइन इट, अंडरलाइन कर देना है। चलिए इसको मैंने क्या कर दिया, अंडरलाइन भी कर दिया। अब ये कह रहा है कि सी वाले कॉलम को आपको हाइड करना है। इसके लिए आपको सी कॉलम को देखिए सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर सी वाला जहाँ सी लिखा है इस हेडर पे जाके राइट क्लिक करना है और आपको हाइड कॉलम का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे क्लिक कर देना है। देखिए हाइड हो गया। फिर से देखिए सी वाले कॉलम को सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है और हाइड कॉलम ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये आपका हाइड हो जाएगा। चलिए इसके बाद अपने अगले ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर अगला सवाल क्या है कि increase the width of column A to 15 character. A column की विड्थ को बढ़ाना है ताकि 15 कैरेक्टर आ जाए। तो इसके लिए आप ए और बी के बीच में जाएंगे, देखिए ऐसी एरो बन जाएगी। जब ऐसी एरो बन जाए तो आपको इसको बस खींच देना है लेफ्ट साइड की माउस की बटन दबा के, ये जो है जितना 15, 20, 25 विड्थ आपकी हो जाएगी। अगला है align right the value of B C F. B C और एफ को, बी हो गया, सी तो हमने हाइड कर दिया था, उसको वापस लेते आते हैं। चलिए सी को वापस लेते आए, बी सी और एफ को आपको अलाइन करना है। कौन से साइड अलाइन करना है, कह रहा है राइट अलाइन करना है। अब देखिए ये आपका लेफ्ट अलाइन है, ये सेंटर है, ये राइट है। तो इसमें आप क्लिक करेंगे तो सारी चीज़ें राइट की तरफ, देखिए सब चीज़ें राइट की तरफ अलाइन हो गई, मतलब राइट की तरफ से ही अब इसमें लिखा जाएगा, चीज़ें राइट की तरफ से बराबर होंगी। ये आपका आज का सवाल था। बाकी आपको पता ही होगा हमारा चैनल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है, तो आप हमारे चैनल को अगर सपोर्ट करना चाहें तो हमारा एक क्यू आर कोड आपको दिख रहा होगा जिस पे आप सपोर्ट कर सकते हैं। हर वीडियो में मैं बोलता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ अगर संभव होगा तो आप सपोर्ट करेंगे। बाकी लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब आप धुआंधार करते ही जा रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। कोशिश करूंगा जो वीडियो मैं ला रहा हूँ उसकी स्पीड काफ़ी तेज़ मैं बढ़ा पाऊँ। शनिवार और रविवार को मैं काफ़ी तेज़ इसकी स्पीड कर दूंगा। एक से दो दिन में मैं इसको पूरा ख़त्म करना चाह रहा हूँ, जो कि मैं कर दूंगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार।